Please channel को सब्सक्राइब करें, घंटी पर दबाएं, ऑल पर क्लिक करें और एक लाइक करना ना भूलें। हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कभी-कभार ऐसा होता है कि वो मशीन चलना बंद हो जाती है, जाम लग जाता है। ऐसा क्यों होता है? आप लोग परेशान हो जाते होंगे, फिर आप मैकेनिक के पास ले जाएंगे, उसके बाद वो बहुत ज़्यादा पैसा लेगा। इसलिए मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसके ज़रिए से आप लोग मैकेनिक के पास ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप ख़ुद उसको ठीक कर सकते हैं। वो जाम लग जाता है, वो चलना बंद हो जाता है, बहुत ज़ोर लगता है चलाने में। ऐसे में आपको क्या करना चाहिए मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ज़रूर आप उस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि क्यों ऐसा होता है। उससे पहले कि आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Please Subscribe कर लीजिए, और अगर सब्सक्राइब किया हुआ हो तो बहुत बहुत धन्यवाद। आपको एक स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी जो वो मशीन के साथ मिल जाती है। सबसे पहले आपको वो बॉबिन लगाने का जो ये ये बॉक्स है ना, उसको आपको खोलना चाहिए। बॉबिन लगाने का बॉक्स को खोलना चाहिए। खुलने के लिए आपको एक स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी। उसको खोल लेने के बाद उसको यहाँ दो नट लगा हुआ है, यहाँ एक लगा हुआ है और नीचे एक लगा हुआ है। उन दोनों को खोलने के बाद आपको क्या करना चाहिए मैं आपको बता दूंगा। उससे पहले मैं उसको खोल लेता हूँ। आप उसको खोलने के वक्त ध्यान रखिएगा कि कहाँ से खुल रहे हैं, कैसे खुल रहे हैं, कौन सा पार्ट्स कहाँ लगा हुआ था, बाद में लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगा। या फिर फिर ये नाट जो है ना उसको खुलना है, उस नाट को खुलना है। अंदर एक नाट रहता है, उसको खुलना है। आपको अच्छी तरह देखना है कि कैसे आप खुल रहे हैं, कहाँ कौन सा पार्ट्स लगा हुआ है। ये यहाँ लगा हुआ है, यहाँ तीन पार्ट्स है, एक दो तीन, एक खुल लिया है और दूसरा है और तीसरा है। ये कुल मिला के चार पार्ट्स है। वो देखना अच्छी तरह कहाँ से कौन सा पार्ट्स खुल रहे हैं, लगाने के वक्त कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी। आपको उसको अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद अभी उसको जैसे खोला था वैसे ही लगा देना है। लगाकर एक मरतबा ट्राई करके देखना है कि वो जो जाम लगा था वो ठीक हुआ है या नहीं। अगर नहीं हुआ तो और कोई प्रॉब्लम होगा, ज़्यादा प्रॉब्लम यही होता है। मुझे भी कई मरतबा ऐसा हुआ, फिर मैंने खोला, खोल के उसको अच्छी तरह लगा दिया तो फिर ठीक हो गया। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आए तो उसको खोल कर एक मरतबा साफ़ करके लगा देना तो वो ठीक हो जाएगा, मैं उम्मीद करता हूँ। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ।